हेलो एवरीवन, आज की वीडियो का जो टॉपिक रहेगा वो है GUARANTEE OF PROFIT TO A PARTNER। ये topic ACCOUNTING FOR PARTNERSHIP FIRM का लास्ट टॉपिक है और इसी टॉपिक के साथ ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। अभी लास्ट टॉपिक में है क्या, यहाँ पर बात की जा रही है गारंटी की। किसकी? प्रॉफिट की। किसको? पार्टनर को। अब होता क्या है इसमें कि एक पर्टिकुलर पार्टनर को ये गारंटी दे दी जाती है कि उनको इतना प्रॉफिट तो मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है, पर ज़रूरी तो नहीं है, क्या पता फर्म के पास किसी टाइम कम प्रॉफिट आए, तब क्या होगा? तब बाकी बचे हुए जो पार्टनर हैं वो अपने हिस्से का कुछ प्रॉफिट उस गारंटीड पार्टनर को दे देंगे, उस पार्टनर को जिनको गारंटीड प्रॉफिट माना गया है कि देना ही देना है। तो यही होता है GUARANTEE OF PROFIT TO A PARTNER में। अब इसमें क्या है, एक मिनिमम अमाउंट ऑफ प्रॉफिट की बात की गई है जो उस पर्सन को, उस पर्सन जिसको गारंटी दे दी गई है कि उसको इतना प्रॉफिट मिलेगा ही मिलेगा, वो कितना भी हो सकता है। लेकिन अग-, अगर किसी साल फर्म के पास इतना प्रॉफिट नहीं हो तब क्या होगा, तो वो एक्सेस अमाउंट बाकी के पार्टनर्स के हिस्से में से लेकर उस पार्टनर को दिया जाएगा। अब वो एक पार्टनर भी दे सकता है, तो ये any one of the partner कि एक ही पार्टनर ने ये रिस्पॉन्सिबिलिटी ले ली कि वो अपना ही प्रॉफिट का कुछ पार्ट उस पर्सन को दे देगा जिसको गारंटी मिली है, या फिर बाकी जितने भी पार्टनर्स बचे हुए हैं वो एक पर्टिकुलर रेशो में अपने हिस्से का प्रॉफिट उस पर्सन को दे देंगे, है ना। तो यही हमने करना है, यही क्वेश्चन में किया जाएगा प्रैक्टिकल में। तो प्रैक्टिकल क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन रीड करते हैं। यह है question number 112 of DK GOEL book. A, B and C are partner sharing profit in the ratio of five is to four is to one. C is given a guaranteed that his share of profit in any year will not less than 20,000. अब यहाँ पर किसको गारंटी मिली है? सी को। सी को कहा है कि उनको 20,000 से कम प्रॉफिट नहीं मिलेगा किसी भी साल में। और अगर हम बात करें the profit for the year ended thirty first March 2021 amounts to one lakh forty thousand. अब यहाँ पर 2021 की बात की जा रही है, जो प्रॉफिट आया है 1,40,000 का। Amount of shortfall in the profits given to C will be borne by A and B in the ratio of three is to two.
अब अगर सी को जितना भी प्रॉफिट में शॉर्टेज होगा वो कौन बोन करेगा? वो ए और बी दोनों मिलकर करेंगे थ्री इज टू टू की रेशो में, ठीक है। अब इसमें बनाना क्या है, इसके अंदर profit and loss appropriation account बनाना है और साथ में उसकी जर्नल एंट्री भी पास करनी है। तो किस तरीके से बनेगा? Profit and loss appropriation account में जो प्रॉफिट है वो पहले हमने लिख लिया वन लाख फोर्टी थाउजेंड। अब नॉर्मली क्या करते हैं हम उसको डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं जो भी रेशो गिवन होगा प्रॉफिट शेयरिंग रेशो। अब ये जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशो है उसमें जब हम डिवाइड करेंगे तो उसको वर्किंग नोट्स में करेंगे, क्योंकि हमको देखना है कि जो सी है उसको सफिशिएंट प्रॉफिट मिल भी रहा है या नहीं मिल रहा, तो पहले हमें चेक करना पड़ेगा। तो ये काम हम वर्किंग नोट्स में करेंगे। जब हमने डिस्ट्रीब्यूट करा profit five is to four is to one की रेशो में, तो ए के पास गए seventy thousand, B fifty six thousand और सी फोर्टीन थाउजेंड। लेकिन सी को मिलने कितने थे? उनको तो ट्वेंटी थाउजेंड का गारंटीड मिला था कि आपको ट्वेंटी थाउजेंड तो प्रॉफिट मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन जो प्रॉफिट फर्म के पास है उसके अकॉर्डिंग तो उनको सिर्फ फोर्टीन थाउजेंड मिल रहा है। तो कितने की कमी आ रही है? सिक्स थाउजेंड की कमी आ रही है। और सिक्स थाउजेंड अब कौन बोन करेगा? ए और बी दोनों मिलके करेंगे। कौन सी रेशो में? थ्री इज टू टू की रेशो में, ठीक है। अब इसकी जर्नल एंट्री किस तरीके से पास होगी? अब यहाँ पर कौन अपना जो पार्ट है वो सी को दे रहा है, वो है ए और बी दोनों। तो A's capital account debit, B's capital account debit to C's capital account, जो उसके पास तो सिक्स थाउजेंड जाएंगे ही, और वो six thousand three is to two की रेशो में डिवाइड किया जाएगा, जो आ जाएगा थर्टी सिक्स हंड्रेड और ट्वेंटी फोर हंड्रेड। और ये दोनों अपना अपना प्रॉफिट का कुछ पार्ट दे रहे हैं सी को। अब प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन में किस तरीके से सॉल्व करेंगे? ए को एक्चुअल प्रॉफिट तो सेवेंटी थाउजेंड का मिल रहा था, लेकिन वो अपना कुछ जो पार्ट है, जो डेफिशिएंसी सी को फेस करनी पड़ रही है सिक्स थाउजेंड की, वो डेफिशिएंसी ए दे रहा है थर्टी सिक्स हंड्रेड का, क्योंकि हमने इसको डिवाइड करा था थ्री इज टू टू की रेशो में सिक्स थाउजेंड को, तो ए अपना पार्ट दे रहा है थर्टी सिक्स हंड्रेड का, जो कि ट्रांसफ़र होगा सी। यहाँ पर आप ये भी लिख सकते हैं डेफिशिएंसी टू सी इतना आ जाएगा माइनस करने के बाद। ऐसे ही जो बी है फिफ्टी सिक्स थाउजेंड में से अपना कुछ पार्ट जो कि है ट्वेंटी फोर हंड्रेड वो दे रहा है सी को, तो अब बी के पास एक्चुअली कितना आएगा प्रॉफिट इतना, और सी के पास दोनों का मिलाकर बन जाएगा ट्वेंटी थाउजेंड, क्योंकि सी को तो गारंटीड प्रॉफिट था ही कि ट्वेंटी थाउजेंड तो मिलेगा ही। तो इस तरीके से सॉल्व किया जाता है profit and loss appropriation account in case of the guarantee of profit to a partner. लेकिन ये केस था जब हमारे पास नेट प्रॉफिट गिवन होगा, लेकिन अगर लॉस ही गिवन होता तो एक क्वेश्चन हम ये भी करते हैं। अब इस क्वेश्चन में क्या दे रखा है, Manika, Bhavi, Komal are partner sharing profit and losses in the ratio of six to six is to four is to one. Komal is guaranteed a minimum profit of two lakh. अब यहाँ पर टू लाख का मिनिमम प्रॉफिट गारंटी किया गया कि कोमल को तो मिलेगा ही। अब यहाँ पर क्या हो गया, अब यहाँ तो फर्म इनकर्ड अ लॉस। अब फर्म यहाँ प्रॉफिट की बजाय फर्म को तो लॉस हो रहा है। अब किस तरीके से दिया जाएगा कोमल को, हमें यहाँ पर profit and loss appropriation account बनाने को कहा गया है क्वेश्चन में, और साथ में जर्नल एंट्री भी पास करनी है। नॉर्मली लॉस के टाइम पर कभी भी profit and loss appropriation account नहीं बनाया जाता, लेकिन अगर क्वेश्चन में स्पेसिफिकली बोला है कि बनाना है तब हमें बनाना पड़ेगा। तो इसमें क्या होगा, simply profit and loss appropriation account में जो लॉस आया है ये हम डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे मनिका, भाभी और कोमल में। कौन सी रेशो में, six is to four is to one की रेशो में, है ना। जो डिस्ट्रीब्यूट कर दिया तो ये आ गया twelve lakh, eight lakh, two lakh करके ट्वेंटी टू लाख। लेकिन एक्चुअली में यहाँ पर तो प्रॉफिट मिलना चाहिए था कोमल को, जबकि प्रॉफिट तो ना मिला बल्कि उनको टू लाख का और लॉस मिल गया। ये तो गलत हो गया। अब किस तरीके से इसको करेंगे हम, देखो मनिका का हमने सॉल्व कर लिया कि उनको ट्वेल्व लाख, ट्वेल्व लाख का लॉस हो रहा है, भाभी को एट लाख का लॉस हो रहा है, जबकि कोमल है उनको टू लाख का लॉस हो रहा है। तो अब कोमल को प्रॉफिट देने के साथ साथ उसका जो लॉस उनको हुआ है वो भी तो बियर करेगा। कौन बियर करेगा? बचे हुए पार्टनर्स, मनिका एंड भाभी। अब मनिका एंड भाभी को उनको प्रॉफिट देने के साथ साथ उनका लॉस भी बियर करना पड़ेगा। तो टोटल जो उनके ऊपर आया है खर्चा वो आया है फोर लाख का। अब उनको टोटल, क्योंकि टू लाख तो लॉस भी उनको देने पड़ेंगे क्योंकि लॉस को भी बियर करना पड़ेगा और साथ में जो प्रॉफिट देना है वो तो देना ही है उनको। तो दोनों चीज़ों को मिला के फोर लाख का जो है वो उनको अपने हिस्से में से देना होगा। अब वो कौन सी रेशो में बोन करेंगे मानिका एंड भाभी, क्योंकि यहाँ पर गिवन नहीं है कि किस रेशो में करना है, तो ये हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? जो रेशो गिवन थी उनकी profit sharing ratio six is to four is to one, उसी रेशो में बचे हुए मानिका एंड भाभी इतने ही रेशो में वो जो भी उनको प्रॉफिट देना है वो उनको बोन करना पड़ेगा सिक्स इज टू फोर की रेशो में।
तो इसकी जर्नल एंट्री कैसे पास होगी? बिल्कुल वैसे ही Manika's capital account debit, Bhavi's capital account debit to Komal's capital account. बस जो रेशो में, जिस रेशो में उनको डिवाइड होगा वो सिक्स इज टू फोर होगा और जो टोटल अमाउंट है वो टू लाख ना होकर फोर लाख हो जाएगा। तो वो फोर लाख ही डिवाइड किया जाएगा सिक्स इज टू फोर की रेशो में और जो कोमल है उनके पास जाएगा फोर लाख का। तो इस तरीके से कैलकुलेट किया जाता है GUARANTEE OF PROFIT TO A PARTNER। I hope आपको ये टॉपिक समझ आ गया होगा। Thank you.